Hello everyone, welcome back to our channel ISC STENO। मैं हूं janvi mam और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक Diphthong. Red book की ये सीरीज चल रही है, पूरी प्लेलिस्ट जो है अपलोडेड है एंड आप जो है स्टेप बाय स्टेप वीडियोस को देख के कवर कर सकते हो एंड अपने एग्जाम के लिए बहुत बढ़िया तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो। इस चैनल पे आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, शॉर्ट हैंड की जितनी भी रिलेटेड है आपको बेसिक मिलेगा। फ्री कोर्स अपलोडेड है बेसिक का STENO लाइव फोल्डर में, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जो ग्रीन बुक का जो है पूरा प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने STENO लाइव फोल्डर में, उसे ओपन करके देख लेना, सारे चैप्टर्स आपको उसमें मिल जाएंगे। प्लस आपको इसी बुक की ऑडियो डिक्टेशंस ये भी हम लोगों ने अपलोड कर रखी है आप लोगों के लिए। ऑडियो डिक्टेशन नाम का फोल्डर है, इसको ओपन करना, चैप्टर वाइज सारी ऑडियो भी मिल जाएगी। तो पूरा कंटेंट अवेलेबल है इस चैनल पे, तो आराम से हर एक चैप्टर को पहले प्रैक्टिस करो, देखो रूल्स को, नोट्स बनाओ, डिक्टेशन को प्रैक्टिस करो, फिर सुन के उसको प्रैक्टिस करो। इस तरीके से करोगे तो आपकी जो दोनों चीज़ें हैं, राइटिंग और आपकी लिसनिंग स्किल्स, दोनों इन्हांस होगी और आपको एडवांस पे प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, अब स्टार्ट कर लेते हैं हमारे टॉपिक Diphthong से। जैसा कि आप देख सकते हैं Diphthong, डाई वर्ड यहाँ पे दिया है। डाई का मतलब होता है दो, दो साउंड। ठीक है, दो साउंड से कंबाइन होकर ये वर्ड बनता है। अभी तक हमने किया था वॉवल्स, इससे पहले लेक्चर्स के अंदर आपको लगा था कि हमने जब वॉवल्स कवर किए थे कि हमारा चलो वॉवल्स हो गए, ट्वेल्व साउंड्स कवर हो गई, हो गया। बट नहीं, इसमें कुछ चार और ऐसी नई साउंड्स आ रही हैं जो अभी तक कवर नहीं करी गई थी। ईजी है, मुश्किल नहीं है, मतलब वॉवल के कंपैरिजन में तो ईजी ही है साउंड्स है समझने में। ठीक है, तो पहली साउंड देख लेते हैं क्या आती है Diphthong में। अब Diphthong में टोटल क्या है, चार साउंड्स हैं जिन्हें मैं एक्सप्लेन करूंगी बारी बारी से। सबसे पहली साउंड आप लोगों की आ रही है रूल नंबर वन में, diphthong I is represented by a small angular mark written as shown in the first vowel place. जो Diphthong आई है, हमारा जो Diphthong आई है, इसको कैसे रिप्रेजेंट किया है, स्मॉल एंगुलर मार्क। मैं बना के दिखा देती हूँ, ये स्मॉल एंगुलर मार्क है, बेसिकली एक छोटा सा वी का साइन है। ठीक है, तो अगर वी का साइन जो है बना हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये आई है। ठीक है, आई को क्या है, वी रिप्रेजेंट करेगा। कहाँ रिप्रेजेंट करेगा, फर्स्ट प्लेस पे करेगा। यहाँ तक क्लियर है। कभी भी किसी वर्ड में अगर आपको आई की आवाज़ सुनाई दे रही है तो उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वी मार्क को रख के रिप्रेजेंट करेंगे। कहाँ प्लेस करेंगे, फर्स्ट प्लेस पे। दिखा देती हूँ मैं एग्जाम्पल्स। जैसे पहला एग्जाम्पल दिया है पाई। अब प के बाद आई की आवाज़ आ रही है, आ रही है ना, प और आई, तो यानी पी बना और पी की फर्स्ट प्लेस पे ये आई बन गया। क्योंकि आई क्या है, फर्स्ट प्लेस का Diphthong है, वो फर्स्ट पोजीशन पे ही लगेगा। जैसे हमारा फर्स्ट प्लेस में चार साउंड्स थी, कौन कौन सी थी कमेंट करके बताओ जरा।
शॉर्ट ए थी, लॉन्ग ए एच था, शॉर्ट ओ था और लॉन्ग ए डब्ल्यू था। ये चार साउंड फर्स्ट प्लेस को बिलोंग करती थी और हवा में स्ट्रोक बनता था। पांचवी साउंड कौन सी ऐड ऑन हुई? ये आई वाली, कि अगर आई की साउंड आ रही है तो उस केस में क्या होगा, ये भी फर्स्ट प्लेस पे ही बनेगा। जैसे वर्ड पाई है। अब एक और चीज़ समझने वाली जो बच्चे कंफ्यूज होते हैं, हमें लगता है क्या हमने जैसे उसमें किया था कि दिखेगा भी होगा भी, इसमें क्या है बस खाली साउंड आनी चाहिए आई की। जैसे टाइप वर्ड है, स्पेलिंग में तुम्हें वाई दिख रहा है बट साउंड आई की आ रही है ना, ट आई और प, बस इतना देखना क्या कि अगर साउंड आ रही है आई की तो आप क्या करोगे, उसको वी मार्क से रिप्रेजेंट करोगे, यानी Diphthong से रिप्रेजेंट करोगे। तो टाइप वर्ड में क्या हुआ, टी और पी, ट के बाद आई का Diphthong यहाँ पे, ये वर्ड बन गया हमारा टाइप। क्लियर है? तो खाली स्पेलिंग नहीं, बस मेजर क्या देखना है, साउंड देखनी है Diphthong के अंदर की बस साउंड आ रही है तो बस वो हम पुट कर देंगे। माई, म और आई, दिखने में वाई दिख रहा है बट साउंड में क्या आ रहा है, आई की आवाज आ रही है, तो म, म के बाद आई का Diphthong यहाँ पे, एम की फर्स्ट प्लेस पे, क्यों? क्योंकि आई फर्स्ट प्लेस को बिलोंग करता है। ठीक है, अगला देखो नाइफ, न आई और फ, आई दिख रहा है आ भी रहा है, हमें तो मेन साउंड से मतलब है, आ रही है आवाज तो बस क्या है, एन की फर्स्ट प्लेस पे, एन और एफ, एन की फर्स्ट प्लेस पे आई का आपका Diphthong आ गया, ये वर्ड हो गया आपका नाइफ। ठीक है, फिर है काइट, क आई और ट, आई सुनाई दे रहा है हमें, तो क्या होगा, फर्स्ट प्लेस पे आई का साइन लगेगा, के और टी, आई का Diphthong फर्स्ट प्लेस पे, ये हो गया हमारा वर्ड काइट। लाइफ, ल आई और फ, एल और एफ, आई का Diphthong फर्स्ट प्लेस पे। इसी के साथ हमने एक साउंड कवर कर ली Diphthong की, वो थी आई की। अगली साउंड आ रही है ऑय, जिसे लिखा जाता है इस तरीके से, इस छोटे से ग्रेटर देन के साइन से, छोटा साइन है, उसको क्या रीड करेंगे, ऑय। हिंदी में क्या बोलते हैं, ऑय बोलते हैं ना, ऑय, बॉय, इंजॉय, ऑय सुनाई देता है। जब भी ऑय की आवाज़ आएगी तो ये साइन रिप्रेजेंट होगा ऑय के लिए, और ये भी फर्स्ट प्लेस पे ही लगेगा। जैसे आपका आई था वैसे ही आपका क्या आ रहा है, ऑय आ रहा है। तो कभी भी अगर ऑय की आवाज़ आए तो उसको क्या करेंगे, ग्रेटर देन के साइन से बनाएंगे, छोटा साइन बनेगा फर्स्ट प्लेस पे। बॉय, ब और ऑय, तो ये बी बना और बी के बाद फर्स्ट प्लेस पे ऑय बन गया, ये वर्ड हो गया बॉय। ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है कॉयल, क ऑयल, कॉयल, के और एल, ऑय फर्स्ट प्लेस है तो के की फर्स्ट प्लेस पे लग जाएगा, यानी यहाँ पे ये वर्ड हो गया हमारा कॉयल।
ठीक है। फिर है अनॉय, अ फर्स्ट प्लेस का आ रहा है, ऑय भी फर्स्ट प्लेस में है, सारा हवा में बनेगा, एन बना, एन से पहले शॉर्ट ए का डॉट और न के बाद ऑय का साइन, ये वर्ड हो गया हमारा अनॉय। क्लियर। नेक्स्ट वर्ड आ रहा है इंजॉय। अब सब यहाँ फंस जाते हैं बच्चे, क्या करते हैं, इसको बनाएंगे ऐसे सोच के कि ये तो भाई फर्स्ट प्लेस पे है, क्योंकि मैम ने तो कहा था कि ये फर्स्ट प्लेस की साउंड है, फर्स्ट प्लेस पे बनेगा। बट इसमें एक चीज़ और समझने वाली क्या है कि आपका जो वर्ड इंजॉय है वो इस तरीके से नहीं बनेगा। आपका जो भी वॉवल साउंड आएगी सबसे पहले उसी के बेसिस पे बनेगा। सबसे पहली वॉवल साउंड कौन सी है आपकी, ई है। ई क्या है, short E, enjoy. Second place वाला है, second place on the line बनता है, ठीक है। तो ये सारा स्ट्रक्चर लाइन पे बनेगा। ई न ज, ज के बाद क्या आ रहा है, ऑय आ रहा है, ये ऑय फर्स्ट प्लेस पे। तो खाली हमने ये नहीं देखना कि ऑय फर्स्ट प्लेस पे, हाँ ऑय फर्स्ट प्लेस पे लगेगा, बट स्टार्टिंग का वॉवल कौन सा है आपके वर्ड का, वो डिफाइन करेगा कि प्लेसिंग क्या रहेगी पूरे वर्ड की, क्या वो हवा में रहेगा, क्या वो लाइन पे रहेगा या वो नीचे रहेगा। बाकी का ऑय फर्स्ट प्लेस पे अपनी जगह पे लग जाएगा, बट प्लेसिंग हम फर्स्ट वॉवल के अकॉर्डिंग देखेंगे। जैसे अनॉय वर्ड था, इसमें ये स्टार्टिंग में फर्स्ट प्लेस का वॉवल आ रहा था, ये रीजन था कि सारा का सारा अनॉय वर्ड हवा में था, बाकी ऑय अपनी जगह पे लगा हुआ था। I hope यहाँ तक क्लियर है। जॉय, अब जॉय में एक ही है, ऑय तो वैसे भी फर्स्ट प्लेस है तो सारा हवा में, ज और ऑय, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है अलॉय, तो अ क्या है, फर्स्ट प्लेस है, तो सारा स्ट्रक्चर फर्स्ट प्लेस पे रहेगा, बाकी एल की फर्स्ट प्लेस पे ऑय का साइन लग जाएगा। ये हो गया हमारा वर्ड अलॉय, ठीक है। चलते हैं आगे। अब नेक्स्ट जो आ रही है साउंड हमारी, वो आ रही है रूल नंबर थ्री, आऊ की। आऊ की अगर आवाज आए आपको, शक्ति कपूर वाला आऊ, वो वाला आऊ, ठीक है, तो ये क्या होगा, रिप्रेजेंट होगा आपके उल्टे वी से, वी मार्क से। और ये क्या है, थर्ड प्लेस पे लगता है, थर्ड प्लेस पे। मैंने जैसे ये नोट्स बना रखे हैं स्क्रीन पे, इसको एग्जैक्ट कॉपी कर लेना, शॉर्ट करके मैंने बना रखा है ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो इसको मतलब समझने में और नोट डाउन करने में, क्योंकि बुक में लैंग्वेज जो है थोड़ी बहुत ही ज़्यादा मतलब लिखी हुई है, टेक्निकल टाइप लिखी हुई है, तो समझ नहीं आती है। तो मैंने इसको बिल्कुल शॉर्ट में करके दे दिया है कि टू दी पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलो आगे देखो, माउथ, पहला वर्ड क्या आ रहा है, माउथ। अब क्या देख रहे हैं हम लोग कि जो आऊ की मात्रा है वो थर्ड प्लेस है। अगर ये थर्ड प्लेस है तो यानी ये अगले स्ट्रोक पे लगेगी जाके, जो हमने रूल किया था कि अगर दो लेटर आएंगे तो नेक्स्ट स्ट्रोक पे जाता है और उसके बिफोर लगता है। सेम ही रूल इसमें भी अप्लाई होगा। जैसे माउथ वर्ड है तो एम और टी एच, आऊ का आ गया टी एच पे, टी एच से पहले क्योंकि बिफोर लगता है। ये हो गया वर्ड आपका माउथ, ठीक है। लाउड, ल आऊ, अब आप देख रहे हो यहाँ ओ डब्ल्यू दिया है या ओ यू दिया है, स्पेलिंग में नहीं, मेन साउंड पे जाओ कि आऊ की आवाज आ रही कि नहीं आ रही, अगर आ रही तो साइन लगेगा। लाउड, ल आऊ और ड, एल और डी, आऊ का गया डी पे, डी से पहले, ये वर्ड हो गया लाउड।
क्लियर है? नेक्स्ट आ रहा है काउच, क आऊ और च, आऊ का गया च पे, के और सी एच, ये आऊ की मात्रा यहाँ पे, ये वर्ड हो गया हमारा काउच। आउट लॉ, आऊ की आवाज आ रही है तो सारा लाइन काट के बनेगा और लॉ का एल बना, टी से पहले आऊ है तो आऊ यहाँ पे आया और ल के बाद ओ आपका फर्स्ट प्लेस पे लग जाएगा, क्योंकि ए डब्ल्यू किसमें आता है, फर्स्ट प्लेस में आता है, तो ये फर्स्ट प्लेस का वॉवल हो गया, तो वर्ड हो गया आउट लॉ। ठीक, नेक्स्ट है काउंटी, क आऊ न टी, तो के एन टी और वाई लगा, आऊ का आ गया नेक्स्ट स्ट्रोक पे यानी एन पे, एन के बिफोर पे, यहाँ पे ये वर्ड हो गया काउंटी। लाउंज, ल आऊ न ज, आऊ का आ गया एन पे, एल एन और ये जे, और आऊ यहाँ लगेगा थर्ड प्लेस पे, ये वर्ड हो गया लाउंज। आई होप यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट देखो, लास्ट साउंड आ रही है यू की। Diphthong U is represented by a small semi circle written in third place vowel. ये भी क्या है, थर्ड प्लेस है। अगर यू दिखेगा तो इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम स्मॉल सेमी सर्कल से ही, ऐसे उल्टे यू से, यानी एन से लिखते हैं ना, एन छोटे में इंग्लिश में, वही बस एन है। कहाँ लगेगा, थर्ड प्लेस पे। ठीक है, हमने क्या देखा, ये जो आपकी आऊ की मात्रा है और ये यू है, ये दोनों ही क्या है, थर्ड प्लेस है, यानी लाइन काट के बनेगा और अगले स्ट्रोक पे बनेगा अगर दो लेटर वाला केस है। ठीक है, पहला वर्ड देख लेते हैं, ब्यूटी, ब यू और टी कहाँ गया, टी पे, तो बी और टी, यू यहाँ पे, टी के बाद वाई का डॉट, ये वर्ड हो गया ब्यूटी। ठीक है, ट्यूब, ट यू और ब, यू का गया बी पे, तो आपका ये टी बना, ये बी बना और ये यू का आपका Diphthong लग गया, ये वर्ड हो गया हमारा ट्यूब। नेक्स्ट वर्ड आ रहा है क्यूब, क यू ब, यू का गया बी पे, के और बी, ये यू का यहाँ पे Diphthong लग गया। ठीक है, ये वर्ड हो गया क्यूब। नेक्स्ट आ रहा है ब्यूरो, बोलते हैं ना सीआईडी ब्यूरो, एसीबी प्रतिबंध, दया कुछ तो गड़बड़ है, वही वाला ब्यूरो। तो ब्यूरो में क्या हुआ, बी और आर बना, यू का गया आर पे, बी यू रो, र के बाद ओ की आवाज, तो लॉन्ग ओ का हैवी डैश, ये वर्ड हो गया ब्यूरो। नेक्स्ट है ऑक्यूपाई, ऑक्यूपाई, ओ फर्स्ट प्लेस शॉर्ट ओ, ट ओ प वाला, क्यू यू आ गया थर्ड प्लेस और आई का फर्स्ट आ गया, तो स्टार्टिंग का क्या है, फर्स्ट प्लेस है, तो सारा फर्स्ट प्लेस पे बना, ओ क यू और ये पाई, ये वर्ड हो गया हमारा ऑक्यूपाई। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, अगला वर्ड आ रहा है हमारा ड्यूटी, ड यू टी, तो D dark T light, U का आ गया टी पे, टी से पहले टी के बाद डॉट। तो ये हमारी चार साउंड्स ओवर हो गई। आई होप आपको एकदम क्लियर हो गया है। अगर कोई भी डाउट हो रहा है तो आप बेशक टेलीग्राम पे हमें मैसेज कर सकते हो।
मैं यहाँ चैनल का लिख देती हूँ नाम, ISC STENO नेम से है चैनल नेम। यहाँ पे आप ज्वाइन कर लेना दोनों ग्रुप्स को, दो ग्रुप्स बने हुए हैं। इंस्टाग्राम पे भी ऐड कर लेना, इंस्टा फेसबुक पे, वहाँ पे आपका रिटर्न से रिलेटेड और बाकी STENO से रिलेटेड सब कुछ अपडेट होता है, ठीक है। एंड अगर आप लोगों को डायरेक्ट ऑफलाइन में एडमिशन लेना है, कई बच्चे जो है ऑफलाइन प्रेफर करते हैं, तो आप एडमिशन्स ले सकते हो, एडमिशन्स ओपन है। ऑनलाइन भी एडमिशन्स चल रहे हैं, ऑफलाइन भी चल रहे हैं। मैं आपको यहाँ नंबर प्रोवाइड कर देती हूँ, इस नंबर पे आप टेक्स्ट करके अपना एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। ये नंबर है, इस पर आप टेक्स्ट कर देना, जो भी इंक्वायरी आपकी होगी आपको बता देंगे। नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं, Joining of diphthongs. अभी तक हमने क्या देखा पहले कि Diphthongs क्या होते हैं, Diphthongs कितने टाइप के होते हैं। Diphthongs हमने देखे थे चार Diphthongs, जिसके अंदर हमने कवर किया था आई, ऑय, आओ और यू. ये हमने चार साउंड कवर करी थी। अब हम देखते हैं जो Diphthongs हमने लिखे इन्हें जोड़ा कैसे जाता है, ज्वाइनिंग कैसे होती है इनकी, ठीक है। जैसे हमने स्टार्टिंग में जब कॉन्सोनेंट सीखे थे, हमने एक एक लेटर बनाना सीखा था कि पी कैसे बनता है, बी कैसे बनता है। फिर हमने देखा Joining of स्ट्रोक्स देखा कि अगर ये पी लिखा है आगे टी दिया तो हमने इसे ज्वाइन कर दिया। वैसे ही क्या diphthong में भी जोड़ना होता है, वर्ड को कंबाइन करना होता है। क्यों? टाइम बचाने के लिए, ईजी राइटिंग के लिए, क्योंकि जब स्पीड पे लिखते हैं तो जब जुड़े हुए वर्ड्स होते हैं वो जल्दी लिखे जाते हैं। ये रीज़न है diphthong को भी जोड़ा जाता है। अब बुक में क्या दिया हुआ है देखते हैं। Rule number one, the diphthong sign are joined to stroke when an easy joining can be made. जब बनाना आसान होता है तो क्या होता है, हम इजी ज्वाइनिंग के लिए diphthong को जोड़ देते हैं। बट इन्होंने ये तो बताया ही नहीं जोड़ते कैसे हैं, तो वो मैं बताती हूँ आपको, ठीक है। Diphthong में क्या है आपका कि अगर आपका स्टार्टिंग में आ रहा है diphthong या एंड में आ रहा है, इन दो कंडीशन में ही हम लोग क्या है diphthong को जोड़ते हैं। बुक ने तो बस ले दिया कि भाई इजी ज्वाइनिंग है, भाई ये कौन बताएगा कि स्टार्टिंग और एंड वाली बात, ठीक है, कि जब भी स्टार्टिंग में आएगा या एंड में आएगा तभी हम उसको जोड़ेंगे, ठीक है। ये राज की बात थी, ये बेनिफिट हुआ इस वीडियो को देखने में कि डिटेल में मिल रही है सब नॉलेज, ठीक है। स्टार्ट और एंड में क्या है diphthong जोड़े जाते हैं। कैसे? जैसे वर्ड है आइस, अब आइस वर्ड में आई लिखा और ये स साथ में, ये वर्ड हो गया आइस, ठीक है। ऐसा नहीं करोगे कि आप आई अलग लिखोगे स अलग लिखोगे, नहीं, ऐसा नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि अगर आप जब अलग लिखोगे तो आपको कुछ सेकंड एक्स्ट्रा लगेंगे और हम टाइम बचाने के लिए ही शॉर्ट हैंड सीख रहे हैं, STENO सीख रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए कंबाइन करके लिखना है। आई ज, अगला वर्ड ज, जेड आ रहा है तो आई और ये आपका जेड बन जाएगा, ये वर्ड हो गया आइज, क्योंकि स्टार्टिंग में था इसलिए कंबाइन हो गया। नेक्स्ट है ऑयल, ऑय और ल। ऑय कैसा बनता है? ऑय नॉर्मली ऐसा बनता है, बट क्योंकि एल के साथ जोड़ना है तो उसको हम हल्का सा क्या टिल्ट कर देंगे, ऑय और ल, इस तरीके से। ये वर्ड हो गया हमारा ऑयल, स्टार्टिंग में आ रहा है, जुड़ गया।
वैल्यू, एंड में यू आ रहा है, वे ल और ये यू। अब यू क्या है, इजी ज्वाइनिंग के लिए घुमाया गया है कि कई बार क्या होता है यू को हम ऐसे भी घुमा के बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है डिनाई, डी ई नाई, न के बाद आई की आवाज़ आ रही है तो डी न और आई, ये वर्ड हो गया डिनाई। अब आप इसे ऐसे नहीं बनाओगे, सोच रहे होगे, सबका दिमाग चल रहा होगा एक्स्ट्रा, मुझे पता है कि यार आई ना नीचे से आई तो फर्स्ट प्लेस होता है, मैम ने बताया था, नीचे बना देते हैं, नहीं, ये यहाँ ऐसे ही बनेगा। क्यों? क्योंकि हमने टाइम सेव करना है, इसलिए हमने आई एंड में ही जोड़ दिया है, क्योंकि डायरेक्टली दिख भी रहा है कि डी न और आई लिखा हुआ है, ठीक है। इसको ब्रेक करके नहीं बनाएंगे ऐसे, ये इस तरीके से ही रहेगा। फिर है ड्यू, ड और यू, डी और यू, ड्यू, क्योंकि डी के साथ क्या किया हमने, यू को कंबाइन कर दिया, ये हो गया हमारा वर्ड ड्यू। अब मैंने आपको क्या बोला कि Diphthongs जो है स्टार्टिंग और एंड में होते हैं, मैंने ये बताया, बट आपके मन में आया होगा मैम बाकी वाले वर्ड में क्या हुआ जो हमने बनाए थे। अब मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। जैसे टाइम है, ट आई और म, अगर मिडल में आएगा तो आपका diphthong नहीं जुड़ेगा, खाली अगर स्टार्टिंग या एंड में आएगा तो ही हम diphthong को जोड़ेंगे। टाइम जब लिखते हैं टी और एम ऐसे और ये आई का diphthong अलग से, ये अलग ही बनेगा, कंबाइन नहीं होगा। हाँ, अगर आइटम दिया होता, आइटम स्टार्टिंग में आ गया आई तो कंबाइन हो जाता, आई ट और म, आइटम। इससे हमें ये एक चीज़ क्लियर हुई क्या कि अगर स्टार्टिंग में है और एंड में है तभी कंबाइन करेंगे वर्ड के साथ, बीच में हम कंबाइन कभी भी नहीं करते। आई होप आपको यहाँ तक ये चीज़ क्लियर हो गई है, ठीक है। ज़रा फटाफट से नीचे लाइक का बटन भी दबा दो भाई, तुम लोग लाइक नहीं करते। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है triphone, सबसे ज़्यादा खतरनाक टॉपिक बच्चों के अकॉर्डिंग, क्योंकि लगता है भाई क्या ही बनवा रही है मैम हमसे। triphone टॉपिक जो होता है ये इसमें कुछ भी नहीं है, बस एक छोटा सा कंसेप्ट है। क्या ट्राई मतलब होता है तीन, फोन होती है साउंड, तीन साउंड वाला, ठीक है। तीन साउंड कैसे बनेगी, दो प्लस एक तीन हो जाएगा। Diphthong क्या था, डाई मतलब दो था, तो triphone क्या हुआ, diphthong प्लस वॉवल। Diphthong में जब कोई भी वॉवल जुड़ जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम triphone बोलते हैं। और आपका जो triphone है उसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, एक छोटे से टिक के द्वारा, अ स्मॉल टिक। कहाँ पे, ऑपोजिट स्मॉल टिक, आपका ऑपोजिट साइड पे बनता है टिक, ठीक है। जैसे पहला केस आ रहा है आपका क्या कि जब आई के साथ कोई वॉवल जुड़ेगा, diphthong आई के साथ जब वॉवल जुड़ेगा तो टिक कैसे लगेगा देखते हैं। आई कैसे सीखा था, ऐसे सीखा था, मैं यहाँ बना देती हूँ। अब इसके साथ वॉवल है तो ऑपोजिट कैसे जुड़ेगा, ये नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये क्या है, फाइनल एक इमेज आ गई कि जब भी आई के साथ कोई भी वॉवल जुड़ेगा तो हम यही वाला साइन बनाएंगे, ठीक है। अब देख लेते हैं वर्ड में, पहला वर्ड आ रहा है डायल, आई के बाद क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो डी और एल बना। आई कैसे बनता है, ऐसे बनता है, ये ऑपोजिट टिक लग गया, ये वर्ड हो गया डायल।
कोई भी वर्ड जिसमें आई के बाद वॉवल आ रहा है उन सब में यही साइन बनेगा, खाली आई का नहीं बनाओगे। बच्चे क्या करते हैं, triphone लगाते ही नहीं है और आगे जाके फिर से प्रॉब्लम होती है तो फिर दोबारा से आके चैप्टर करते हैं। तो अभी से इसे बहुत पक्के तरीके से कर लेना, एक एक वर्ड का एक एक पेज बनाना है आप लोगों को, वन वर्ड वन पेज, ठीक है। चलो, ला इंग, एल आई एन जी, ल आई और इंग, आई के बाद आई आ रहा है, diphthong के बाद वॉवल, तो एल और एन जी हुआ, ये आई का साइन ऐसे और ये triphone, ये वर्ड हो गया हमारा ला इंग, ठीक है। सिमिलरली वाया, आई के बाद ए आ रहा है, व आई और ए, तो वी बना, आई का ये साइन और ए का ऑपोजिट ये, ये वर्ड हो गया वाया। थोड़ा सा अगर मैं बड़ा करके दिखाऊं, ये वी था ऊपर की तरफ, इसका ऑपोजिट नीचे जा रहा है, तो फाइनल इमेज क्या बनी, ऐसे बन गई, ठीक है, जो हमने इसको छोटे फॉर्म में बना रखा है, ठीक। अगला है diphthong ऑय प्लस वॉवल। अब अगर ऑय के साथ कोई वॉवल जुड़ जाता है तो टिक कैसे बनता है? ऑय हमारा ऐसे बनता है, ग्रेटर देन का साइन छोटा सा, इसका ऑपोजिट नीचे की तरफ ऐसे, ठीक है। तो ये वर्ड हो गया हमारा ऑय प्लस वॉवल। कोई भी वर्ड जिसमें ऑय आ रहा है और जस्ट बाद वॉवल दिया है तो उसको हम ऐसे ही रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे लॉयल, एल और एल, ऑय ऐसा और ये साइन ऐसा, बेसिकली जेड बन रहा है एक तरीके से देखा जाए तो, जेड बनाना है ऑय वाले केस में, मैंने शॉर्टकट बता दिया आपको, ठीक है। फिर है बॉय अंट, ऑय के बाद ए आ रहा है, बी एन टी ऑय अंट, ए के लिए जेड बन गया। ऑय के बाद कोई भी वॉवल आएगा तो जेड बनेगा, ठीक है। इंजॉइंग सेकेंड प्लेस है, लाइन पे बनेगा, ई न ज ऑय इंग, ये ऑय के साथ ये, ये वर्ड हो गया हमारा इंजॉइंग, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक क्लियर है दो साउंड्स आप लोगों को। कोई भी दिक्कत आती है तो टेलीग्राम पे मैसेज करके पूछ लेना, वहाँ मैं आपको बता दूंगी, या नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। अगला साउंड आ रहा है diphthong आऊ, शक्ति कपूर वाला आऊ। आऊ के साथ क्या आ रहा है, वॉवल आ रहा है। देखो मजे लेके पढ़नी चाहिए चीज़ें, वरना सीरियस होके क्या ही रखा है, समझ ही नहीं आता। तो जितना आप उसे रिलेट कर पाओगे, जितना आप मज़े से पढ़ोगे कि हाँ अच्छा ये है, अच्छा ये, इंटरेस्ट के साथ पढ़ोगे बेसिकली, उतनी चीज़ें आपको क्लियर होगी। करने के लिए करोगे ना तो फिर ना एक लेवल बोरियत आनी शुरू हो जाती है। तो कर रहे हो तो उसे इंटरेस्ट के साथ करो, ये नहीं मुसीबत समझ के कर रहे हो अच्छा यार यार ये है ये नहीं, मज़े लेके करो ना। देखो शक्ति कपूर वाला आऊ बता रही हूँ मैं तुम्हें, आऊ जब आएगा तो कैसे बनेगा, तब बनेगा आपका ये वाला साइन, ठीक है। अब वॉवल को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या होगा अपना, ये ऑपोजिट पे टिक, ये हो गया आपका आऊ प्लस वॉवल। टावर, ट आवर, तो ओ डब्ल्यू के बाद ई आ रहा है, दिख रहा है यहाँ पे आपको डायरेक्ट, तो आपका टी और आर, आऊ का साइन और ये टिक, ये वर्ड हो गया आपका टावर, ठीक है। सेम शावर बनेगा, आऊ के बाद ई आ रहा है, एस एच और आर, आओ के बाद ऐसे, ये वर्ड हो गया shower. Power, power angels, power में पी और आर, आओ के साथ ऐसे हो गया पावर। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट हुआ। इसके साथ देखते हैं आगे के कुछ और वर्ड्स। Diphthong यू, अब diphthong यू जो आपका आ रहा है उसके साथ अगर वॉवल जोड़ेगा तो कैसे बनेगा, यू था अपना ऐसा, अब टिक ऑपोजिट में इधर नीचे से ऊपर गया, तो ये हमारी फाइनल इमेज बन के आ गई। कोई भी वर्ड यू के बाद वॉवल आए तो ये साइन लगेगा। फ्यू अर, एफ और आर, यू और ये ऐसे, फ्यू अर। ठीक है, आर्ग्यूइंग, आर ग्यूइंग, यू के बाद आई है, यहाँ लगना था, टिक आ गया यहाँ पे, आर्ग्यूइंग। ठीक है, genuine, genuine, J N N, उइन का ऐसे, जेनुइन, यू के बाद आई आ रहा है, उसको हमने ऐसे रिप्रेजेंट किया है एन से पहले। ये हमारी चार साउंड्स कंप्लीट हो गई कि diphthong के बाद जब भी वॉवल आएगा तो टिक से रिप्रेजेंट होगा। इंटरेस्टिंग आपको आई होप लगा हो और समझ भी आ रहा होगा। ठीक है, नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को दोबारा देखो प्ले करके, एंड उसके बाद जो है उसे बार बार एक एक वर्ड को बोल बोल के बनाओ। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। अब टॉपिक अगला आ रहा है हमारा कॉन्सोनेंट एच। कॉन्सोनेंट एच के बारे में चर्चा करते हैं थोड़ी सी कि एच के बारे में है क्या। हमें पता है दो तरीके के एच होते हैं, एक डाउनवर्ड एच होता है और एक अपना अपवर्ड एच होता है। ठीक है, तो अब इसमें करना क्या है, इसमें बस ये बता रखा है कि किस केस में डाउनवर्ड एच लगेगा और किस केस में अपवर्ड एच लगेगा। ठीक, पहला केस आ रहा है when H is only consonant stroke. जब एच अकेला है, वन मैन आर्मी है, अकेला खाली एच ही खड़ा है, मतलब कोई और स्ट्रोक नहीं है। एच के बाद वॉवल हो सकता है, जैसे एच के बाद ई है। जब ओनली एच होता है तो उस केस में हमेशा हमारा डाउनवर्ड एच लगता है। ठीक है, जैसे ही है तो ही में ये डाउनवर्ड एच का यूज होगा। सिंगल लेटर जब भी एच दिया होगा तो आपका वो डाउनवर्ड ही बनेगा। वैसे ही है हाई, ह और आई, तो एच डाउन और ये आई, ह और आई, हाई। क्लियर। हे, ह और ए, तो एच और ये ए का डॉट यहाँ पे, ये वर्ड हो गया हे। ठीक है, फिर आ रहा है H is followed by K और जी स्ट्रोक। एच के बाद कभी भी जब के और जी स्ट्रोक आता है तो एच तब भी उस केस में डाउनवर्ड बनता है। कैसे? हग, एच के बाद जी है, डाउनवर्ड एच और जी, हग। हॉक, एच के बाद के है, बताया मैंने एच के बाद के आएगा डाउनवर्ड बनेगा, तो एच और ये के, ए डब्ल्यू जो था फर्स्ट प्लेस की साउंड थी, तो फर्स्ट प्लेस पे हैवी डैश लगेगा, ये वर्ड हो गया हॉक।
हेग, हे एग, एच ए और जी, हेग, क्योंकि एच के बाद जब जी आता है तो एच डाउनवर्ड बनता है। यहाँ के आई होप दो पॉइंट्स क्लियर हो गए कि एक एच जब सिंगल है और एक एच के बाद के और जी है तो दोनों केस में क्या है, डाउनवर्ड एच लगता है। इसके बाद upward H is used when join to other consonant mostly. Normal cases में नॉर्मली हम अपवर्ड एच ही यूज करते हैं, ठीक है। सिर्फ यही दो केस थे या कुछ मतलब एक दो और आएंगे जिसमें हमारा एच जो है डाउनवर्ड बनता है, पर मेजोरिटी में एच अप ही बनता है। हैप्पी, हैप्पी में क्या है, एच पी और ये वाई है A P, normally upward H बन रहा है, एच के बाद वॉवल है। होप, अपवर्ड एच, ये P, hope. Hotel, H T और एल, ओ की मात्रा और ई का डॉट, होटल। तो ये क्या देखा, नॉर्मल केसेस में हमारा जो एच है वो हमारा अपवर्ड ही बनता है, ठीक है। लास्ट देखते हैं point, in middle of phrase या एंड, किसी फ्रेज के बीच में या फिर एंड में जो आपका शॉर्ट फॉर्म ऑफ ही जो है वो यूज किया जाता है। शॉर्ट फॉर्म ऑफ ही कौन सा है, ये छोटा सा ही, ये ग्रामर लॉ के तौर पे भी दे रखा है आगे। जैसे लिखा है इफ ही, तो इफ ही के लिए हम छोटा सा ये साइन लगाएंगे, ना कि पूरा एच बनाएंगे। वैसे इफ ही शुड है, मिडल में आ रहा है इफ और शुड के, इफ ही और शुड, ये हो गया इफ ही शुड। यहाँ पे आके हमारा ये कंसेप्ट खत्म होता है, चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आ गई हैं। आप प्रैक्टिस इसे बहुत बढ़िया तरीके से करिए, ठीक है। एंड मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दो, किसका वेट कर रहे हो तुम लोग, बेल आइकन पे क्लिक करो, पूरी प्लेलिस्ट की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। Tata bye bye.